Hey guys, welcome to the ultimate channel. मेरा नाम है आदित्य और हमारे आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे German Shepherd से रिलेटेड। और German Shepherd से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो एक क्वेश्चन जो है जो मुझे सबसे ज़्यादा आता है कि German Shepherd को खाने के लिए क्या दे, German Shepherd का जो डाइट होता है उसमें बेस्ट क्या रहेगा, पैकेज डॉग फूड या फिर जो घर का खाना है वो हम दे सकते हैं। सो, काफ़ी सारे कमेंट्स और इंस्टाग्राम पे मैसेजेस को लेके मैंने सोचा कि क्यों ना इस बारे में एक वीडियो बनाई जाए। तो इस वीडियो में जो है हम एक अडल्ट German Shepherd को बेस बना के जितनी भी चीज़ें हैं आपको बताएंगे, फूड में क्या क्या होगा, क्या नहीं होगा, क्या आप दे सकते हैं, क्या नहीं दे सकते। सो एक अडल्ट डॉग के हिसाब से हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पैकेज डॉग फूड के बारे में। तो पैकेज डॉग फूड की बात की जाए ये तो काफ़ी अलग अलग प्राइस रेंज में आते हैं, काफ़ी अलग अलग कैटेगरीज होती है इनकी। हाई प्रोटीन हो गया, हाई विटामिन हो गया, ये वो। काफ़ी बार जो है ना डॉग ओनर्स को ये कंफ्यूजन हो जाती है कि इसमें ये है, इसमें वो है, इसमें ये है, ओमेगा थ्री ये वो, फैटी एसिड ये वो, तो कौन सा लेना ज़्यादा बेटर रहेगा और कौन सा लेना सही रहेगा। तो काफ़ी टाइम जो है ओनर ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर उसके बाद जो है समझ नहीं पाते कि कौन सा डॉग फूड अपने घर लेके जाए। कभी कभार एक ब्रांड से दूसरे ब्रांड में भी वो हो जाते हैं, ट्रांसफ़र हो जाते हैं, जो कि डॉग्स को कभी कभार सूट नहीं करता। कि डॉग्स को चाहिए कि अगर आप बचपन से उसको आदत दे रहे हैं एक ही डॉग फूड खाने की तो उसी को लेके कंसिस्टेंट रहिए और डॉग जो है वही खाना पसंद करता है। कभी कभार जो है डॉग पसंद नहीं करते कि हम एक फूड से दूसरे फूड में ट्रांसफ़र हो जाए। खैर, इस वीडियो में हम GSD के बारे में बात करें तो German Shepherd से रिलेटेड German Shepherd के लिए काफ़ी सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो कि अपना एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट लेकर आते हैं एडल्ट डॉग की रेंज में, जैसे कि पेडिग्री हो गया, फिर उसके बाद रॉयल कैनिन हो गया, ड्रूल्स हो गया। और मैं इस वीडियो में बताऊं तो अगर आपको हेल्प चाहिए कि कौन सा डॉग फूड लेना German Shepherd के लिए बेटर रहेगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक्स दे दूंगा कुछ डॉग फूड के। अगर आप चाहे तो छोटा पैकेट ऑर्डर कर सकते हैं, और अगर आप कोई बड़े साइज़ का डॉग फूड भी लेना चाहते हैं जैसे कि 10 किलो का हो गया, 15 किलो का हो गया, तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अगर आप चाहे तो ऑर्डर कर सकते हैं। आपको इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि कौन सा डॉग फूड ले, कौन सा ये ले वो ले। मैं अपने हिसाब से जो बेस्ट है, जो मैं मैंने खुद भी यूज़ किया है, जो मैं अभी जो है मैं पेडिग्री यूज़ कर रहा हूँ, पहले मैंने रॉयल कैनिन यूज़ किया था। तो आपको जितने भी मेरे Personal Favourite है जो कि आपके डॉग के लिए भी अच्छे रहेंगे, German Shepherd के लिए, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप चाहे तो जाके ले सकते हैं। मैं प्रेफर करूँगा कि आप छोटे पैकेट से स्टार्ट कीजिए, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, आपको समझ में भी आएगा कि आपके डॉग को कौन सा पसंद है।
तो अभी जैसे मैं बता रहा था कि डॉग बहुत बार चूज़ी हो जाते हैं कि हमें ये डॉग फूड नहीं चाहिए, वो डॉग फूड नहीं चाहिए, हमें एक स्पेसिफिक डॉग फूड चाहिए। तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप एक ही डॉग फूड के साथ चलिए। अगर आप पैकेज डॉग फूड लेते हैं तो उसका खर्चा मैं बताऊं तो अराउंड महीने में जो है, अगर आप 10 किलो का पैकेट लेते हैं, 10 किलो पैकेट अगर आप एवरेज प्राइस लेके चले तो अराउंड 1200 रुपये के आसपास का आता है। तो एक दिन में, 10 दिन में जो है अगर आपका डॉग 12 किलो का जो 10 किलो का पैकेट है वो पूरा ख़त्म कर देता है तो 1200 इंटू थ्री जो हो गया 3600 के आसपास। तो खाने में ही आप समझ लीजिए डॉग का जो पूरा खर्चा है 3600 के आसपास लग जाएगा, जो कि मैं कहूँ तो वर्थ है एक डॉग के लिए, सिंगल डॉग के लिए। अगर आपके घर में 3-4 GSD हैं या फिर 2 GSD हैं तो थोड़ा सा महंगा हो सकता है आपके लिए। बाकी अगर मैं बात करूँ विटामिन्स, मिनरल्स और जितने भी प्रोटीन सप्लीमेंट्स, फैटी एसिड्स और ओमेगा 6, ओमेगा 3 होते हैं जो कि डॉग्स के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं, तो वो सभी चीज़ें जो है आपको डॉग फूड में मिल जाएंगी इजीली और आपको कहीं दूसरे बाहर से सप्लीमेंट खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब अगर हम घर के खाने की बात करते हैं तो घर के खाने जो है मैं भी यूज़ करता हूँ अपने डॉग के लिए पर्सनली, और लेकिन उसके साथ साथ काफ़ी ऐसे सप्लीमेंट्स भी हैं जो कि मुझे यूज़ करने पड़ते हैं। ड्रूल्स के सप्लीमेंट्स काफ़ी अच्छे लगते हैं मुझे। पहले मैं जो है ड्रूल्स का मोबिलिटी हो गया और सामन ऑयल जो हो गया वो यूज़ करता था। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप ले सकते हैं। और अभी जो है मैंने रिसेंटली मेरे डॉग्स को काफ़ी कोट की प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने जो है स्किन और कोट का जो ड्रूल्स का सप्लीमेंट है वो लेकर आया हूँ मैं, तो वो ही यूज़ कर रहा हूँ अभी। सामन ऑयल तो है उसको अभी मैंने स्टॉप किया हुआ है क्योंकि वो कोट के लिए ही होता है बेसिकली, लेकिन वो उतना ज़्यादा अच्छा इफेक्ट नहीं दे रहा था मुझे। तो स्किन और कोट के लिए स्पेसिफिकली ये जो है प्रोडक्ट बनाया गया है, तो यही यूज़ कर रहा हूँ मैं और मुझे थोड़े बहुत अच्छे रिजल्ट दिख रहे हैं। तो आपको इस चीज़ का लिंक भी नीचे मिल जाएगा। बाकी अगर घर के खाने की बात करें तो डॉग्स को जो है ज़्यादा मसालेदार चीज़ें जो होती है ना वो नहीं देनी चाहिए कभी भी। आ, जैसे कि चिकन हो गया, ज़्यादा तेल में तला हुआ मसालेदार एकदम, जो कि हम ह्यूमंस खाना पसंद करते हैं, इंडियन लोग खाना पसंद करते हैं कि तेल में भुना हुआ एकदम लाल दिखने वाला तीखा, तो वो उस जैसी चीज़ें जो है डॉग को मत दीजिए, क्योंकि डॉग का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उन जैसी चीज़ों को डाइजेस्ट करने के लिए नहीं बना, मसाले खाने के लिए नहीं बना डॉग्स का डाइजेस्टिव सिस्टम। लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने डॉग को ऐसी चीज़ें भी फीड करते हैं, और मैं ऑनेस्टली बताऊं तो कभी कभार मेरे से भी ऐसा हो जाता है कि डॉग्स को अगर कोई चीज़ अच्छी लग रही है, जैसे कि कल कल की बात बताऊं मैं तो रिसेंटली हमने शाही पनीर दिया अपने डॉग्स को, उतना ज़्यादा मसालेदार नहीं था लेकिन फिर भी शाही पनीर मेरे डॉग्स को काफ़ी पसंद आता है, तो हल्का सा ग्रेवी और पनीर लगा के मैंने दिया अपने डॉग्स को।
तो मेरे घर में जो डॉग है टॉम, तो टॉम बताऊं तो टॉम ने पूरी ज़िंदगी में कभी जो है डॉग फूड नहीं खाया, वो बस घर का खाना ही खाते हुए आ रहा था। बाकी जो सप्लीमेंट्स थी उसकी चल रही थी। फिर उसके बाद आज की बात करें तो आज टॉम सत्रह साल का हो चुका है और अभी भी काफ़ी अच्छा है और अभी भी घर का खाना ही खाता है। उसे कोई बाहर की सीनियर पैकेज डॉग फूड या फिर कोई दूसरे डॉग फूड खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो घर के खाने में भी देखा जाए तो आप चाहे तो चिकन दे सकते हैं। अगर आपसे वेजिटेरियन, अगर आप वेजिटेरियन हैं, अगर आप चिकन नहीं देना चाहते तो अपने डॉग को आप जो है सोया चॉप दे सकते हैं। उसमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन होता है जो कि आपके डॉग के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। सोया चॉप हो गया, फिर उसके बाद पनीर हो गया, फिर उसके बाद सोया बड़ी जो आती है सोयाबीन, वो आप दे सकते हैं बॉईल करके हल्का सा उसमें एक दो क्लोव गार्लिक लगा के। तो वो चीज़ें जो हैं वो डॉग्स को काफ़ी सूट भी करती है, उनकी बॉडी के लिए भी अच्छा है, प्रोटीन जा रहा है, कैल्शियम मिल रहा है। और तो और आपका जो बाहर पैकेज फूड का खर्चा आप नहीं करना चाहते वो घर से ही आप निकाल रहे हैं। लेकिन अगर मैं एक चीज़ बताऊं, अगर आप गौर करें तो सेपरेटली आपके डॉग के ऊपर घर के खाने में भी कितना खर्चा होता है, अगर वो आप निकाल के देखें तो पैकेज डॉग फूड के आसपास ही जो है उसका खर्चा बन जाएगा। अगर पैकेज डॉग फूड में एक महीने की प्राइस जो है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास हो रही है किसी GSD के लिए, तो घर के खाने की भी अगर आप बात करें तो वो भी अराउंड ढाई तीन हज़ार रुपये के आसपास आ जाएगा, ऐसा ही कुछ समझ लीजिए। लेकिन बात यह है ना कि पंद्रह किलो का अगर हम पैकेट मंगवाते हैं, पंद्रह किलो का या फिर दस किलो का डॉग फूड का पैकेट, तो हमें लगता है कि यार बारह सौ रुपये का पड़ रहा है, एक बार में इतना सारा खर्चा हो जाएगा और दस दिन में ही ख़त्म कर देता है ये तो। तो वो चीज़ जो है वो आ, हमें थोड़ा लगता है कि महंगा है, लेकिन अगर हम आ, लगा के देखें थोड़ा बहुत कैलकुलेशन करके तो घर का खाने का जो प्राइस है वो भी उतने उसी के आसपास पड़ जाता है, हज़ार रुपये कम हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और क्या। तो अगर आपके पास सिर्फ एक डॉग है, एक GSD है और एक GSD अडल्ट के लिए आप खाना लेना चाहते हैं तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप पैकेज डॉग फूड पे ही जाइए और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे। और अगर आप चाहते हैं घर का खाना देना तो आप घर का खाना भी इजीली दे सकते हैं। अगर आप नॉनवेज देना चाहते हैं तो अपने डॉग को दे सकते हैं। उसके साथ साथ दही, पनीर, सोयाबीन, सोया चाप, जितने भी मैंने आइटम्स बताए वो आप यूज़ करके दे सकते हैं। और ग्रीन वेजिटेबल्स हो गए और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो गए, वो अगर आप दे पाएँ तो वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। उसमें भी काफ़ी आयरन और कैल्शियम होता है, as we all know. So घर के खाने भी हम दे सकते हैं और बाहर का खाना भी दे सकते हैं, लेकिन एक डॉग अगर आपके पास है तो मैं प्रेफर करूँगा कि बाहर का खाना देना, पैकेज्ड फूड देना जो कि उनके लिए स्पेसिफिकली बना है और उसके लिए आपको आ, किसी सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ रही, किसी दूसरे टाइप के विटामिन्स मिनरल्स की ज़रूरत नहीं पड़ रही। तो वो चीज़ें आपको सस्ती में हो जाती हैं और उतना ज़्यादा खर्चा नहीं होता पैकेज डॉग फूड में। तो अगर आपके पास एक डॉग है तो आप ज़रूर लीजिए पैकेज डॉग फूड। तो आज का ये वीडियो जो है वो मैं यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा। उम्मीद है आप सभी लोगों की जो भी प्रॉब्लम्स थी वो सॉल्व हो चुकी है, और अगर आपकी कोई और भी प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं ट्राई करूँगा कि उसको भी सॉल्व कर सकूँ। और तब तक के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वो बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, टिल then bye.